हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है मुकेश और आप देख रहे हैं mcaEducation4all। तो आज हम लोग NIMCET 2019 का ये वाला जो क्वेश्चन है puzzle plus coding and decoding, ये पजल प्लस ये वाला मैं आपको स्पेशली बोल सकता हूँ, पजल टाइप का एक दिया गया है इस क्वेश्चन को और कोडिंग डिकोडिंग को मिक्स करके इसको रिप्रेजेंट किया गया है। तो आप इसमें पजल पजल भी बोल सकते हैं या फिर कोडिंग डिकोडिंग भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये वाला REASONING का क्वेश्चन हुआ फ्रेंड्स, ये NIMCET 2019 में आया हुआ क्वेश्चन है। तो इसमें क्या बोला गया है, arrange the words in alphabet, alphabetical order and the word formed made some useful word and the word form from and the word from and the word formed from which made from which sorry from which made some useful word by using the third alphabet. और जो वर्ड फॉर्म होगा उससे हम लोग को थर्ड अल्फ़ाबेट को लेकर कुछ मीनिंगफुल वर्ड बनाना है। तो यहाँ पर एक एग्जांपल दिए, दिया रहता है, इस टाइप का क्वेश्चन में एक एग्जांपल दे देता है आपको कोड किस तरह से उसको सॉल्व करना है बोल के, ठीक है। तो ये वाला बहुत ही टाइम टेकिंग रहता है थोड़ा फ्रेंड, टाइम टेकिंग रहता है ये वाला, टाइम टेकिंग क्वेश्चन सब है। तो मैं आपको एडवाइस दूँ तो इस टाइप का जो क्वेश्चन है आप पहले जो जो शॉर्ट शॉर्ट छोटा छोटा जो, अ, ऑड वन आउट हो गया, फिर कोडिंग डिकोडिंग का भी छोटा छोटा क्वेश्चन रहता है ना, लेटर सीरीज़, नंबर सीरीज़, ये सब जो क्वेश्चन है फ्रेंड्स ये बहुत छोटे छोटे रहते हैं और उसमें आपका टाइम टेकिंग ज़्यादा नहीं, थर्टी सेकेंड्स के अंदर, थर्टी ट्वेंटी सेकेंड्स के, टेन सेकेंड्स के अंदर में वो सब क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं फ्रेंड्स। तो ये सब क्वेश्चन को आपको फर्स्ट देखना है, वो सबको फर्स्ट सॉल्व करना है, उसके बाद ये सब टाइम टेकिंग जो क्वेश्चन है फ्रेंड्स उसको बाद में आप सॉल्व करें, ठीक है। तो फ-, आप तो समझ गए पहले क्या है, पहले ईजी, पहले इजी क्वेश्चन को सॉल्व, सॉल्व करना है, इजी के बाद फिर मॉडरेट क्वेश्चन, फिर जो हार्ड रहेगा फ्रेंड उसको सॉल्व करना है। इस तरह से आपको जाना है इन NIMCET का जो भी, जो भी एंट्रेंस एग्जाम दे, तो स्पेशली मैं बोल रहा हूँ एमसीए के लिए, पहले आपको इजी क्वेश्चन को सॉल्व करना है, जिसको जिसको आप देख, देख के लग रहा है कि हाँ ये वाला मुझसे हो जाएगा, फटाक से उसे सॉल्व कर देना है। फिर उसके बाद मॉडरेट जो थोड़ा सा ये रहे, ठीक है, थोड़ा सा, अ, ये रहे, मतलब तो इजी भी रहे, आपको समझ आ रहा हो कि हाँ मैं इजीली सॉल्व कर दूंगा, थोड़ा थर्टी सेकेंड लगा कर, थोड़ा टाइम टेकिंग देकर, तो उसको सॉल्व करें। फिर उसके बाद हार्ड जो कि जिसमें एक मिनट दो मिनट लग जाते हैं सॉल्व करने के लिए, फिर उस सब क्वेश्चन को आप टाइम दें फ्रेंड, तभी जाके आप पूरा क्वेश्चन, अ, देख पाएंगे और इजीली सॉल्व करेंगे। अगर एक क्वेश्चन में आप अटक के रह गए पाँच मिनट तो फिर आप आगे वाला क्वेश्चन जो है सॉल्व नहीं कर पाएंगे। और NIMCET जान के इसमें क्या करता है फ्रेंड, NIMCET में जो क्वेश्चन है हार्ड हार्ड क्वेश्चन जो रहता है ना, लास्ट में और फर्स्ट में पाँच क्वेश्चन आपको लॉन्ग लॉन्ग दे दिया गया, ठीक है, और थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड दिया रहता है। और बीच में जो क्वेश्चन रहता है ना फ्रेंड्स, वो वाला बहुत ही इजी क्वेश्चन रहता है और बहुत सिंपल क्वेश्चन रहता है। इसीलिए आप बिल्कुल भी फर्स्ट वाला क्वेश्चन जो first five and last five question को उतना ज़्यादा ना देखें, फटाफट अगर सॉल्व हो रहा है तो सॉल्व करिए, नहीं तो आगे बढ़िए, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन आता है फ्रेंड। तो देख लेते हैं फिर इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है। तो इस क्वेश्चन को आपको सॉल्व कैसे करना है, यहाँ पर बोल दिया कि थर्ड अल्फ़ाबेट को आपको लेना है, ठीक है। थर्ड अल्फ़ाबेट सभी में से जब अरेंज करेंगे आप अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में, फिर उसका थर्ड अल्फ़ाबेट, इसमें आर ए टी का, ए ई आर टी का आर लेना है, तो इसमें आर ले लिए, फिर इसका ई लेना है, ओ लेना है, फिर एफ, फिर टी और वाई। तो इसमें से हम लोग को एक मीनिंगफुल वर्ड बनाना है, ये सब लेटर्स को यूज़ करके एक मीनिंगफुल वर्ड बनाना है। तो क्या बोल रहा है, R O F T Y, ध्यान से देखिए तो क्या बन रहा है, R O F T Y Y O sir friends, F O R T Y, F O R T Y forty, ठीक है। इसमें क्या बना है, फोर्टी, तो फोर्टी बना है फ्रेंड्स। तो ये वाला एक मीनिंगफुल वर्ड्स है, ठीक है। ये नंबर क्या है, फोर्टी मीन्स फोर्टी, ठीक है। तो यहाँ मीनिंगफुल वर्ड बना। इसी तरह से इसमें भी S A M E same, R O M room, B E S T best, O T U auto. तो इसमें ए का हम लोग सॉल्व करके देखते हैं। ए का इसमें एस ए एम ई है, एस ए एम ई, तो इसको हम लोग सॉल्व करें अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में, तो फर्स्ट ए आएगा, फिर ई आएगा, okay A E R S T M S, A E M S, फिर room R O O M, तो एम ओ ओ आर मूर हो जाएगा। B S T best, B E S T best में क्या आएगा, बी एस टी बेस्ट में A B C D, B पहले आ जाएगा फ्रेंड, फिर E R S S T, best का तो बेस्ट ही निकला, ठीक है, बी आता है, फिर आर एस टी, हाँ तो बेस्ट ही हो गया। ऑटो का A U T O, auto का हो गया फ्रेंड्स, ए फर्स्ट होगा, O P Q R S T U O T U. तो इसमें से हम लोग को third letter, third alphabet, third letter को यूज़ करना है, एम ओ एस टी, इसमें फ्रेंड मोस्ट बन गया, तो ये एक मीनिंगफुल वर्ड है। इसी तरह बी सी, ठीक है, जी ओ ए टी गोट में, जी ओ ए टी गोट का क्या हो जाएगा, गोट का हो जाएगा, ये बी का सॉल्व कर रहे हैं फ्रेंड, हम लोग डायरेक्ट सॉल्व कर लेते हैं। गोट का फर्स्ट आएगा ए जी O Q O T एगोट एगोट फिर पी एस टी का क्या होगा? पी एस टी का ई होगा friend M N O P Q R P S T E P S T फिर W A T T W A T W A T T का क्या हो जाएगा? डब्ल्यू ए टी टी का ए आएगा पहले। टी टी डब्ल्यू फिर ए आर एम आर्मी का ए फ़र्स्ट आएगा आर्मी का। तो इसमें से हम लोग third letter O S T R O S T R तो क्या हो गया? R O S T roast roast एक मीनिंगफुल वर्ड हुआ फ्रेंड्स तो इसी तरह मेल का ऑप्शन सी का। मेल का क्या हो जाएगा? मेल का होगा A A E A E L M A L M find का डी डी हो गया G H I M N C D E F F G H I फिर हो गया एन फिर लॉस्ट का L M N O P Q R S S T lost का लॉस्ट ही होगा। That that का क्या हो जाएगा? A C D E F G H H T T तो इसमें एल I S T ये हो गया लिस्ट। लिस्ट भी एक मीनिंगफुल वर्ड हुआ फ्रेंड्स। तो इसमें सभी में मीनिंगफुल वर्ड बन रहा है तो डी का friends D is the correct option ये हम लोग का मीनिंगफुल वर्ड नहीं बन रहा है। तो हम लोग का क्वेश्चन क्या पूछा था, कौन सा ऐसा वर्ड है जो कि मीनिंगफुल वर्ड नहीं बना, कौन सा ऐसा सीरीज़ है जो कि मीनिंगफुल वर्ड नहीं बना रहा है। तो हम लोग का option D is the correct answer, D हम लोग को मीनिंगफुल वर्ड नहीं बन रहा है, ठीक है। तो अगर ए बी सी तीनों मीनिंगफुल वर्ड है और करेक्ट ऑप्शन आपका डी है फ्रेंड्स। तो इसमें आपको सॉल्व करने का कोई दरकार नहीं है, आप इजीली उसी को टिक कर सकते हैं, D is the correct option. तो इस तरह से क्वेश्चन आता है फ्रेंड्स। तो इसमें देखिए कितना टाइम टेकिंग लगा थोड़ा सॉल्व करने में। इस, इसमें आपको अगर नहीं भी तो दो से तीन मिनट अगर बहुत जल्दी सॉल्व करते हैं, टू थ्री मिनट्स लगता है। तो इसीलिए फ्रेंड्स इस टाइप का क्वेश्चन को आप स्किप कर दीजिएगा। स्किप करके, मैं नहीं बोलता हूँ ना करे, ट्राई ना करे, स्किप करके बाद में जब आपका टाइम बचे, सभी सेक्शन से आप कंप्लीट करके जब आप टाइम बचे उसके बाद इस तरह का क्वेश्चन को आप सॉल्व करने का ट्राई कीजिए, ठीक है।
ठीक है फ्रेंड्स, तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, आपका कुछ डाउट्स है तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, मैं आपके डाउट्स को क्लियर करूँगा। और मेरे चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप मेरे वीडियो को जल्द से जल्द देख पाएँ, ओके, और मेरे चैनल के साथ जुड़े रहें। ठीक है फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।